नमस्कार दोस्तों रियेज के सेनिकेडमी में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है और जैसा कि आपको जानकारी है कि संसदिये सासंद प्रणाली में हम संसद के टापिक को कबर कर चुके हैं तो आज के इस लेक्चर में हम लोग संसदिये सासंद प्रणाली के अं मंदि सवालों को आप परिच्छा में हल कर सकें तो आईंए हम लोग एक-एक करके इन सवालों को देखते हैं पहला सवाल है कि लोक सभा कि निर्वाचन के बारे में निमल्खित में से कौन सा Than सही नहीं है निर्वाचन वैस्क मता दिकार की आधार पर होता है यह सही है निर्वाचन का संचालन निर्वाचन आयोग करता है सही है निर्वाचन के लिए मददताओं की सूची को राष्टपत की निर्देशन में तयार किया जाता है यह वाक के गलत है और चौथा है कि निर्वाचन आयोग के अरोध पर राष्टपत निर्वाचन आयोग क उसके कारेवों के निर्वाहन के लिए करमचारी ब्रिंद उपलब्ध करवाते हैं यह अपने आप में सही कथन है अर्थात यहां पर नहीं पूंचा है और जो आके यहां पर गलत होगा वही इसका सही बिकल्प होगा यानि की बिकल्प संख्यासी इसका सही उत्तर है अगले स कोई नहीं यहां पर यह ध्यान में रखना है कि प्रत्यासी को अपना जमानत बचाने के लिए एक बटे छे भाग प्राप्त होना चाहिए लेकिन यहां पर बिकल्प में कोई भी एक बटा चाने ही अर्थाद बिकल्प संख्याट D होगा जिसमें से सही उत्तर की रूप में उ 2026 तक ये परशन BPSC के साथ UPPSC में भी कई बार पूछा गया है और 2026 तक 1971 की जनगरना के आधार पर इसकी सीटों को यथावत बनाये रखने का नियम बनाया गया है अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि भारत की संभिधान में निर्धारित किये गए लोग सभा में सदस्यों क संख्या अधिक्तम हो सकती है ये ब्यवस्था बिकल्प C यानि कि 552 हो सकता है 552 में 530 530 प्लस 20 प्लस 2 ये ब्यवस्था है लेकिन 104 समिधान संसोधन अधिनियम के माद्दिम से आंगल भारतिय समुदाय के लिए जो सीटे रिजर्व की गई थी उसके संदरव में कोई बात नहीं कही गई है अर्थात बरतमान समय में इसकी सीटे 550 हो सकती है अधिक्तम लेकिन बरतमान समय में देखा जाए तो 530 प्लस इसी तरीके से 13 और 2 ये ब्यवस्थाएं थी जिसमें 545 सीटे हुआ करती थी लेकिन अगर 2 सीटे उसमें से कम कर दी जाएंगे तो ये 543 ही बच लोग सभा में राज्यों को किस आधार पर सीटे आवंटित की जाती हैं ये हमेशा से बताया गया कि छेतरफल और भासा और गरीबी ये सब नहीं हो सकता इसमें जनसंख्या ही इसका सही बिकल्प होगा इसलिए जिन राज्यों की जनसंख्या सबसे अधिक है उनमें सबसे अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निमनलखित राज्यों में अनसूचित जन जातियों के लिए लोक सभा में अस्थान आरक्षित नहीं है ये सवाल यहां पर पूछा गया है तो इसके लिए हम नीचे कुछ ब्याख्या दिया गया है जिसको देखने का प्रियास करेंगे कि अरुणांचल प्रदेश, गोवा, हरियाणा, हीमांचल प्रदेश, जम्मु कस्मीर, करनाटा, केरल, मेगाले, नागालेंड, पंजाब, सिक्किम, तमिलनाड, उत्तर से यहाँ पर अनसूचित जन जातियों के लिए सीटे आरक्षित नहीं की गई है, अर्थाद बिकल्ब संख्या डी यहाँ पर सही उत्तर होगा, चूँकि इसमें कई राजे सामिल हैं और आने वाले परिच्छा में इससे परिवर्तन भी किया जा सकता, इसलिए यहाँ पर ब्याक्या भी सम्मिलित कर दिया गया है, अगले सवाल के तरफ हम लोग बढ़ेंगे, कि लोग सभा में अनसूचित जन जातियों के लिए निमनले खित में से किस राजे में सरबाधिक आरचित सीटे हैं, यहाँ पर जन जातियों की बात कही गई है, और जब हम जन संख्या यह नगरी करन परते हैं, तो वहाँ पर मद्य परदेश में सबसे अधिक सीटे होती हैं, अता इन आधहार पर अनसूचित जन जाति के लिए लोग सभा में सरबाधिक सीटे मद्य परदेश में आरचित होंगी, अगला सवाल है कि निमन सामविधानिक संसोधन में से कौन से राज्यों से निर्वाचित होने वाले लोग सभा के सदस्यों की संख्या में बृद्धी करने से संबंदी थे तो साथवा और एक तीसवा संविधान संसोधन अधिनियम जिसके माद्यम से लोग सभा की सीटे बढ़ाई गई थी, यददब बरतमान समय में 552 अधिक्तम हो स बृद्धी होती चली गई, अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि लोग सभा को कारेकाल पूरा होने के पहले भंग किया जा सकता है, बिसेकली मंत्री मंडल की प्रामर्स पर ऐसा किया जाता है, लेकिन इस पे हम बिकल्प में देखेंगे कि राष्टपती द्वारा स्वाबिवेक से गलत है, प्रधान मंत्री के द्वारा स्वाबिवेक से गलत है, लोग सभा अध्यक्ष के द्वारा गलत है, यहाँ पे नस्दी की जो बिकल्प बन रहा है वो डी है कि प्रधान मंत्री की सिफारिस पर राष्टपत के द्वारा क्योंकि यह माना जाता है कि प्रधान मंत्री मंत्री परिशद का अध्यक्ष होता है उसका मुखिया होता है और उसके प्रामर्स पर उसके प्रामर्स पर राष्टपत के द्वारा लोकसभा को भंगिया जा सकता खैर अगले सवाल में हम देखेंगे कि लोकसभा को उसके कारेकाल की समाप्ती के पूर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि लोग सभा के कम से कम कितने सत्र यानि कि ये तो बार-बार भी हम लोगों ने चर्चा भी किया हुआ था सी सत्र में दो दो बार एक साल में उसको बरस में दो बार इसे जो है बुलाया जाता है और दो सत्रों के बीच में अधिक्तम 6 मा का अंतराल हो शकता है अगले सबाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि लोकसभा का कोरम कुल सदस्यों का कितना होता है तो यहां पर अनुछेद 100 के अंतरगत जो है ये बेवस्था बनाई गई है अनुछेद 100 क सभा अधिक्ष के द्वारा अधिक्षता के समय मत दिया जाता है और इसी में ये बताया गया है कि एक बटा दस भाग उसकी कोरम होगा गणपूर्ती होगी और इसके अभाव में अधिक्ष के द्वारा उस सदन की बैठक और कार्रिवाही और सत्रों को अस्थगित किया जा सकता है तो इस तरीके से इनकी संख्या जो है आठकिल सो के खंड तीन के अंतरगत एक बटा दस निर्धारित किया गया है अगले सवाल की तरब कि संघी छेत्रों को लोक सभा संघी छेत्रों को परतिनिधित तो प्राप्त है लोक सभा में राज्य सभा में संसद के दोनों सद्रों में प्राप्त है अगले सवाल के तरफ हम लोग बढ़ेंगे लोग्सभा की बैठक समाप्त की जा सकती है अस्थगन के द्वारा सत्रावसान के द्वारा बिख्टन के द्वारा यहां पर यह ध्यान में रखना है कि यह तीनों ही माध्यम है जिनके द्वारा उसकी बैठक को समाप्त किया जा सकता अब यह बात और है कि बिख्टन का प्रभाव अलग होता सत्रा वसान का अलग होता और अस्थगन का अलग होता अस्थगत जो है वो सत्र के बीच में कुछ समय के लिए अस्थगित किया जा सकता है बैठक को समाप्त करने के लिए सत्रा वसाँ उनों पूरा سत्र ही समाप्त हो जाता है और पूरा अगली बार सत्र बैठक होता है लेकिन बिख्टन के दौरा पूरी लोकसभा ही जो है वो भंग हो जाती है अर्थात ये चारो हमाद्यम बिकल्ब संख्याडी इसका सही उत्तर होगा अगली सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निमनलिखित में से कौन लोग सभा के सत्र का आवसान करने के लिए प्राधिकृत है निमनलिखित में से कौन लोग सभा के सत्र का आवसान करने के लिए प्राधिकृत है तो इसमें सत्र का आवसान अगर किया जाता है तो यहां पर सत्रावसान विख्टन और आहुद करना यानि कि लोग सभा के सत्र को आहुद करना सत्रावसान करना और विख्टन करना ये राष्टपति का कारे होता है जब हम राष्टपति के संसेदिये सक्तियों और डाइक्तों को पढ़ रहे थे अगला question है कि लोग सभा का कारेकाल है उसके संदर्ब में कुछ वाकि दिये गए है आई येस 2002 में ये सवाल प्रारभिक परिक्षा में पूछे गए है इसके संदर्ब में किसी भी परिस्थित में नहीं बढ़ाया जा सकता ये गलत है एक बार में च्छा माँ बढ़ाया जा सक है और यहाँ पर क्या सही है वो पूछा गया रथात यहाँ पर बिकल्प संक्या सी इसका सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि कौन सा राज सबसे अधिक प्रतिनीदी लोग सभा में भेजता है तो जिसकी जन संक्या सबसे ज्यादा होगी वही उत्तर प्रदेशिस का सही भी कल्प है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्लिल खित में से किस राज जिसे लोग सभा के दो सदस से निर्वाचित किये जाते हैं लोग सभा से दो सदस से निर्वाचित किये जाते हैं तो इसमें उत्तर जो है वो तिर पूरा है हाला कि इसकी seat भी बनाई गई है जिसके आधार पे ये पता चलता है कि किन राज्यों में कहां पे seat एक कितनी कितनी है ये तथ्यात्मक सवाल है जिसको याद करने की जरूरत है इसमें seat भी बाद में आपको उपलब्द करवा दिया जाएगा तो तिरपुरा में जो है दो सबसे बड़ा संसदिये छेत्र लोकसभा संसदिये छेत्र ये जो उन्नाव है जो कि लोकसभा लखनव के जो है नस्दीक में पढ़ता है और यहां जो है जनसंख्या के आधार पर निर्वाच्कों की संख्या के आधार पर सबसे बड़ा जो है ये संसदिये छेत्र है अगल केवल एक सीट है केवल एक सीट का जो प्राधान है वो कहां पर है तो इसमें जो है बिकल्ब संख्या डी यानि की चंडिगर सिक्किम और मिजोरम ये राज़ है जहां से जो है एक सीटे जो है एक सीटों की बेवस्था की गई है निम्नलखित राज्यों और संगराज छेत्रों के समूह में से किसे की लोकसभा में केवल एक सीट है तो चंडीगर है सिक्किम और मिजोरम ये ऐसे जगह है जहां पे एक सीटों का प्रावधान किया गया हर्थाद भी कल्ब संख्या यहां पे डी जो है सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ें कि लोकसभा का पहला आम चुनाओ यह 1952 में हुआ था इसमें किसी भी प्रकार का कोई मतभेद नहीं है और कई बार BPSC में उत्तराखंड में MPPSC में जो है यह सवाल पूछा जा चुका है राजएक सरकार अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नियम 184 के अंतरगत भी बाद पसंद नहीं करती है इस नियम में बाद भी बाद के साथ मददान होता है इसकी ब्याक्ख्या करता है इसलिए यह सही है और इसकी ब्याक्ख्या भी यह सही है हमने संसरीय कारवाही के अंतरगत 184, 193 और 377 ये कुछ नियमों का दिन किये थे 184 में वहाँ पर डिसकसन के साथ मद्दान होता है लोग महत्यों के बिस्यों पर चर्चा किया जाता है और 377 में ऐसे बिस्यों आते हैं जो किनी और कारवाही के माद्यम से नहीं उठाए जाते है तो यहाँ पर ये सवाल महत्यों हो जाता है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निमनिलखित में से कौन एक लोग सभा का सरवाधिक बड़ा छेत्रफल के आधार पर निर्वाचन छेत्र है तो ये जो है लद्दाख हुआ करता है ये लद्दाख जो है सबसे बड़ा जो है छेत्रफल के आधार पर निर्वाचन छेत्र है और इसके पूर्व में अभी हम लोगों ने उन्नाव को देखा था ती निर्वाचन संक्या के आधार पर वो सबसे बड़ा संसद ये छेतर था अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है लोकसभा संसत के सभी सदस्यों के द्वारा गलत है ये नहीं होगा परते चुरूप से जनता तो करती नहीं है लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा ये ही सही है और अगला है कि लोकसभा में बहुमत प्राप्त नहीं ऐसा नहीं है उपाध्धेक्च को इसके संदर में किसी भी प्रकार का कोई मतभेद नहीं है उपाध्धेक्च को इनके द्वारा इसे सौंप दिया जाता है लोगसभा के अध्धिच को हटाया कैसे जाता है लोगसभा के उपस्तित सदस्यों के दो तीहाई बहुमत से पारित लोग सभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल ये जो है असपस्ट रूप से इसका प्रावधान किया गया दोतियाई बहुमत की बात उसमें नहीं गई गई है हाँ लोग सभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल उसके बहुमत से होना चाहिए और बहुमत का ताथ पर हो गया 50% से जादा लोग उसमें समलित हो अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि स्पीकर के पद के बिसे मेंने मिलकित में से कौन सा सही है वह राश्टपत के परसाथ परेंद होता है नहीं यह आवस्थेक नहीं है कि निर्वाचन के समय वह सदन का सदस्यों परंतूस के छा मां के भीतर नहीं यह भी गलत है क्योंकि उसे होना चाहिए उन्हीं सदस्यों में से ही आपस में इनका चुना होता है अगला है यदि सामान ने अवद इसे पूर्व सदन को भंग कर दिया जाए तो उसे अपना पद छोड़ना होगा यह भी गलत है क्योंकि अगले जो है लोकसभा के जो है गठन के पर्थम बैठक तक वो अपने पद पर बने रहते हैं पर्थम बैठक में प्रोटे में स्पीकर होते हैं जो सदस्यों को सपत दिलवाते हैं और सपत दिलाने के बाद उनका भी पद अपना त्याग पत्र उपाधिक्ष को संबोधित करना होगा दिस इस राइट जो है ऑप्सन और थाद पिकर्प डी यहाँ पे सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ेंगे कि प्रोटे मी स्पीकर का कर्तब भी होता है यह सपत दिलाना प्रशन यूपी PCS प्री 2010 में पूछा गया है और यहाँ पे इसके बारे में हम लोग चर्चा भी कर चुके हैं अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि लोग सभा कास्टिंग वोट कास्टिंग वोट जब हमने अभी पूर में भी चर्चा किया जब बोट बराबर होने के लिए टाई होने लगे तो हाँ पर किया जाता है और इसकी बेवस्ता जो है आर्ट किल्स सो के अंतरगत जो है किया गया है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे लोग सभा के पर्थम अध्यक्ष कौन थे तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डीटेल को भी देखने का प्रियास करेंगे तो लोग सभा पंद्रहवी लोग सभा की अध्यक्ष जो थी वो मीरा कुमार थी और सोलहवी लोग सभा इसके जो सुमित्रा महादिन यानि कि जो लोक सभा की पहली महिला है वो बंद्रहवीलोक सभा की अध्यक्ष के रूप में थी जो कि मीरा कुमार थी और जो 16 यानी कि क्रम से ही देखा जाए तो दोनों ही महिला रही है अध्यक्षा और 16 में सासे 16 सासे सुमित्रा महाजन तो थोड़ा सा याद करने के लिए आसानी यानि कि अगर आगे पीछे से भी बिलान के लिए सवाल आता है तो इसलियाद से ऐसे जो है समझ महत्पूल होंगे आप सभी लोगों के लिए यानि कि लोक सभा की पंद्रहमी लोक सभा में मीरा कुमार थी और 16 में लोकसभा की अध्यक्षा जो है देखा जाए तो सुमित्रा महा जन्ती हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे निल्कित में से पर्थम जन्जाती है लोकसभा अध्यच पीए संगमा जी थे ये सवाल भी PCS 2015 में पूछा गया है तो पीए संगमा जी जो है लोकसभा के पर्थम जन्जाती अध्यच रहे हैं लोकसभा सची वाला है चुकि लोकसभा है और उसके सच वाला की बात है तो इसकी जो है देख रेक में लोकसभा अध्यच होते हैं अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि लोकसभा में किसी बिदेख पर आम बहांस निमलखित में से किस अस्तर पर होती है सबसे महतुपूर्ण सबसे जादा समय तक दुती वाचन होता है बिकल्फ संक्याटी यहां पर सही होगा पीसीस 2016 में सवाल पूछा भी जा चुका है निमलखित में से कौन से सक्तियां लोकसभा को अगले सवाल पर हम लोग आते हैं तो लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अननी रूप से प्राप्त है यानि कि केवल लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में केवल लोकसभा को प्राप्त है राज्यसभा की वो प्राप्त नहीं है तो धन बिधेक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किये जाएंगे एकदम सही है धन बिधेक की निरस्तिकान संसुधन के संदर में सही है मंत्री परसिद की उत्तरदाय तुकिछ संदर में सही है अकिल भारती सेवा ये राज्य सभा का कारिय ये लोग सभा का नहीं है अर्थात बिकल्प संख्या बी one two three इसमें सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ बढ़ता है कि राज्य सभा में होते हैं 250 सदस और 20 सदस से राश्टपत के द्वारा नहीं ये 12 हैं ये है 250 सदस से और 12 सदस राश्टपत के द्वारा चार महत्पूर्ण शेत्रों से मनो नीद किये जाते हैं यानि कि विकल्ब संख्या सी यहां पर सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि राजसभा में राज्जियों को प्रतिनेदित निनांकित में से किस आधार पर दिया जाता है राजसभा में राज्जियों को प्रतिनेदित उनकी चनसंख्या के आधार पर ही दिया गया है यददप अमेरिका के संविधान में अ प्रतनिधित दिया गया है इस आधार पर उत्तर प्रदेश से सबसे ज़्यादा जो है सीटे यहां के लिए निस्चित की गई हैं अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निमनलिखित कथनों पर विचार किया जाए निमनलिखित कथनों पर विचार किया जाए संग रा निर्वाचन जगडों का निर्वाचन आयुक्ति के अधिकार छेत्र में है अगला है भारत के संविधान के अनुसार संसद में केवल लोकसभा और राजसभा होती है तो यहां ये गलत है क्योंकि इसमें लोकसभा राजसभा और राष्ट पतीनों आते हैं निर्वाचन के लियो और पांडे चेरी उनको दिया गया है तो अर्थात ये भी वाग के गलत है इस आई एस दो हजार बारा में कोईश्चिन पूछा गया बिकल्प संक्या डी यहां पर सही उतर होगा क्योंकि सब गलत तो यहांनी कि कोई नहीं राज सभा के सदस्द से चुने जाते हैं इस के आधार पर चुने जाते हैं यानि कि राज सभा के सदस जो है वो राजियों की बिधान सभाओं के द्वारा बिकल्प संक्या ए इसमें सही उतर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि राज सभा को अस्थाई सदन कहते हैं क्योंकि सभी सदस्द से आजीवन सदस जोते हैं गलत इसे विक्टित नहीं किया जा सकता है इसके कुछ सदस से दो तिहाई दो बरस में आवकास करहन करते हैं इसके कुछ सदस से प्रती दो बरस यानि कि बी और सी दोनों यहाँ पर सही है अगले सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि राज्य सभा को भंग करने का अधिकार भाई यह अस्थाई जो है सदन है इसे कोई नहीं कर सकता है यहाँ पर आपको दिग फर्मित करने के लिए ऐसे सवाल लाए जाएंगे जिस पर आपके कॉंसेंट्रेशन की बेहतर होने क जो हो सकता पिछा और जरूरत है ताकि ऐसे सवालों में आप अपने काबिलियत को सिद्रे कर सके यानि कि बिकल्प संख्यट्टी यहाँ पर सही होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि राज्य सभा से संबंदित मिनिल्खित कतनों में से कौंसा एक सही है जियों में प्रादेशिक निर्वाचन छेत्रों से परतेच गलत है परतेच रूफ से आते हैं राज्य सभायत असीग अपने किसी सद्स को सभापत ने उपराश्टपती ही होते हैं और भारत की महाना दिराश्ट में बोलने का अधिकार नहीं है है ही नहीं इसलिए यह भी बढ़ते हैं पर्थम अभी नित्री जो राज्य सभा के लिए नामांकित की गई थी यह है इसका सही उत्तर है नर्गिस दत्ची थी जो की पर्थम अभी नित्री थी जिसे राज्य सभा के लिए नामांकित किया गया था और देविकार रानी जी थी जो की अभी नित्री थी देवीकार रानी और इन्हें ही जो है पर्थमा भीनित्री के रूप में दिया गया था दाद सहाफ फाल के पुरुसकार खैर यहां जो प्रश्ण है उसका उत्तर जो है बिकल्प भी होगा अगले सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं निमलिकित में से कौन सा राज्य सभा की एकांतिक संति के अंतरगत आता है तो अखिल भारतिये सेमाओं का गठन अनुच्छे 312 के अंतरगत यह राज्य सभा का एकांतिक कार्य है आकास्मिक रिक्ति में भारत के उपराश्टपति का निर्वाचन किसी राज्य की विधान परिशद की समापती अपने सभा पती को अपदस्त करना यानि कि इसमें विकर्ब संख्या ए जो है इसका सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निमनलखित में से कौँ सा एक कथन राज सूची के बिसे के संबंद में बिधी बनाने की संसत की सक्ति के बारे में सही नहीं है राज सभा को कि ऐसा करना राश्टी हित में है ये तो सही है राज सभा को उपस्तित और मत देने वाले सदस्यों में से कम से कम दोती है सदस्य से पारिद करना होगा सही है ऐसी बिधी संपूर्ण भारत या उसकी किसी भाग के लिए बनाई जा सकती सही है राज सूची में समलित बिसे के संबंद में राश्टी हिद में बिध केवल राज सभा बना सकती ऐसा नहीं है क्योंकि बिध का बनाया जाना एक प्रक्रिया है जिसमें लोग सभा और राज सभा दोनो समलित होते हैं और यहां नहीं पूँचा है तो जो वाके गलत होगा वही इसका सही उत्तर हो जाएगा अगले सभाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारतिय सम्विधान के अंतरगत निमनलखित में से कौन सा अनुछेद संसत को राज सूची के बिसे के संबंद में बिध बनाने की सक्ति प्रदान करता है अनुछेद दो सो वनचास ये जो है राज सूची की बिसे में बिध बनाने की सक्ति प्रदान करता है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं यदि सरकार राज सभा में पारित हो जाए तो क्या होता है राज सभा से कोई मतलब नहीं है क्योंकि अनुछेद 75 के खंड तीन में ये बताया गया है कि सरकार जो है कारिपाली का जो है वो लोग सभा के प्रति उत्तरदाई होगी अर्थात राज सभा में अगर कोई बिधेख पारित नहीं होता तिससे सरकार के उपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा अगले सभाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्रिलखित कत्नों में से कौन एक भारत के संभिधान की चोथी अनुसूची को सही वरडित करता है राज सभा में अस्थानों को आवंटित करना ये बेवस्था है एक में संभियोन राज शेत्र की बात कही गई है दो में विविन प्रकार के प्ताधिकारियों की बेतन भत्ते तीन में सपद गरहन समारो चार में राज सभा में अस्थानों का आवंट नित्यादी के बारे में बेवस्था और प्राउधान किया गया है राज सभा का अध्यच राज सभा का अध्यच राष्ट पर द्वारे नियुट किया जाता है नहीं उपराष्ट पती इसका पदेन अध्यच होता है और थाद बिकल्ब संख्यासी यहां पर इसका सही उत्तर होगा अगले सभा की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि किस सभा का अध्यच उसका सदस से नहीं होता जाहिर सी बात है कि राज सभा का जो अध्यच है राज सभा का जो अध्यच वो उसका सदस से नहीं होता है क्योंकि वो उसके सर्थ में ही है कि उसे लोग सभाया राज सभा का सदस से अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि राज सभा के सदस से बनने है तो अरताओं के संदर्व में निमलिखित कहतनों पर विचार कीजिए उसे कम से कम तीस बर्स होना चाहिए जहां से अभिर्थी को निर्वातिज किया जाना है उस राज की मतदाता सूची में मतदात के रूप में पंजीकृत होना चाहिए राज के अंतरगत लाव का पद धारित नहीं होना चाहिए यानि कि बिकल्व संख्या एक और तीन यहां पर यह सही होगा 2003 में ये ब्यौस्था कर दिया गया है कि राज सभा के लिए निर्वाचित होने वाले ब्यक्तिक को भारत के कि अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि राज्य सभा किसी भी धन विध्यक में सारभूत संसोधन करती है तो तत्पस्चात क्या होगा तो लोग सभा राज्य सभा किसी धन विध्यक में सारभूत संसोधन करती है तो लोग सभा राज्य सभा की अनुसंसाओं को सुविकार करे या सुविकार करे इस विध्यक पर आगे की कारवाई कर सकती है लोग सभा आगे कोई विचार नहीं कर सकता गलत है पुनर विचार के नहीं कर सकता है ये लोग सभा के उपर निर्भर करता है कि वो उसके संदर में क्या नेड़े लेता है उसके आगे के कारवाई करता है क्योंकि धन भी देख के संदर में संपूर सकती है लोग सभा के पास है राजे सभा इसे केवल और केवल अपने पास 14 दिन के लिए जो है ही रोक सकता है इससे ज़्यादा समय के लिए उसके पास कोई भी सकती नहीं है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निमली खित में से कौने राजसभा का सदसे होते हुए भी लोगसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है मन्तरी जो राजसभा की सदसे होते हैं अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि 368 के अंतरगत संसद संभिधान के किसी भी भाग में संसोधन कर सकती है संसद भारत की जंता द्वारे निर्वाचित उच्चेतम बिधाई संस्ता है बिसेक लिए दोनों ही वाक के सही है और उसकी ब्याक्ख्या भी सही करता है अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं एक बरस में कम से कम कितनी बार ये तो पूर्व में भी हम लोगों ने देख लिया यूपी पीसियस प्री दोहजार उन्नी सो पंचार में सवाल पूछा गया दो बार ही इसमें होता है अगले सवाल की तरफ हम लोग यहां पर बढ़ेंगे कि भारत के संविधान में निम्नलखित में से क्या कथित है राष्टपत संसत के किसी भी सदन का सदे से नहीं होगा सही वाकिए संसत राष्टपती और दो सदनों से मिल करके बनेगा यहां पर देखा जाए तो राष्टपत संसत के किसी भी सदन का सदस नहीं होगा यह उसकी सर्थ में है तो वाकि सही है और दूसरा संसत राष्टपती और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी यह भी सही है यानि कि बिकल्फ संख्या यहां पर भी जो है वो सही होगा ये भारत के संविधान में निम्लकित में से क्या कथित है दोनों ही वाकिय यहां पर सही है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं भारते संसद बनती है तो ये लोकसभा, राजसभा और राश्टपती यानि कि बिकलप संख्या डी यहां पर सही होगा लोकसभा, राजसभा और राश्टपती है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि संसद बिधान सभा के किसी सदस की सदस्यता तब समाप्त समझी जाएगी जब वह बिना सदन को सूचित किये ये तो 60 बर्स, 60 दिन के लिए ही है और इस संदर्ब में एक बिवस्था ये भी है कि सरपर्था में एक सांसद बिधाय को इस आधार पर आयोग घोसित किया गया था कि वो अनुमत के बगार 60 दिन तो ये राजसभा का जो इस सदस्त था जो कि पंजाब से थे 2002, 2000 इस भी में पंजाब की निर्दलिय सांसद बरजिंदर सिंह हमदर्द को इस आधार पर आयोग घोसित किया गया था मिन्स 2014 में एस सवाल 2004 में एस सवाल पूछा भी जा चुका है अगली क्वेस्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निमनलखित में से कौन सा एक जो है प्रावधान भारतिय समिधान के अंतरगत संसद के सदस्यों के बिशेशाधिकारों तथा उन मुक्तियों को निर्धारित करता है अनुछेद 105 इसके लिए बनाया गया है और बिधान मंडल में 1952 के अंतरगत इस तरीके का प्रावधान किया गया है 105 में सो जोड कर 10 घटा देने पर 1952 आता है जो की उसी तरीके का प्रावधान भिधान मंडल के लिए करता है अगले कोईस्टिंग के तरफ हम रोग बढ़ेंगे कि किसी मंतरी के बिर्द बिशेशाधिकार प्रस्ता उठाया जा सकता है जब वह किसी मामले में तथ्यों को रोकता है तथा बिगड़ा हुआ वड़न देता यानि कि उस तथ्यों को तोड़ बरोड़ कर पेस करना कुछी सूचना कुछ ही पा लेना तो उसके बिर्द बिशेशाधिकार का प्रस्ताव लाया जा सकता है अगरे कॉश्चन की तरफ हम बहुख बलते हैं कि निमनिलखित में से किनको लोकसभा और राजसभा दोनों के निर्वाचनों में मतदान का अधिकार है ये संसद के निम्न सदन उच्छी सदन राज बिधान मंडल के उच्छी सदन और राजसभा में वो उनकी सदस्यों को अपरतिश रूप से चुनता है तो यहां पे राज बिधान मंडल के सदस्य सही उत्तर होगा जो कि आईयस प्री दो उनीस सो पंचानवे में सवाल पूछा गया है अगली सवाल की तरफ भारतिये संघिये संसत राज सुची की बिषे पर कानून भना सकती है अन्तराष्टिये समझोतों को परभावी करने है तो समदित राज की सहमती से राष्ट पत्सासन राष्टिये हित्में जब राज सभा दोती हाई भॉमत से इसे पारित कर दे तो जाहिड सी बात है कि ये सभी बिकल्प अपने आप में सही है यानि कि जब यहां पर उन दो सो चार जो वाके संख्या चार है ये अनुच्छे दो सो अन्चास के अंतरगत बेउस्ता है राज्यों के सहमती अनुच्छे दो सो बावन के है अन्च्छे दो सो तिरपन के है और राष्टपत सासन अनुच्छे दो सो चार पन के अंतरगत इस प्रकार की बेउस्ता है बिकल्प संक्या डी यहां पर सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि अंतरश्टिय संधीयों को भारत के किसी भाग अत्वा संपूर भारत में लागू करने के लिए संसत कौई भी कानून बना सकती है राज्यों की सहमती से बिना किसी सहमती से इसमें अंतर राष्ट यह वहां पर ज़रूर्ट नहीं है कौन सा कथन सही है राजसभा के सभी सदस्यों का निर्वाचन राज्यों की बिधान सभाएं करती हैं सभी सदस्यों का नहीं गलत है राश्टपत भी मनुनीत करते हैं उपराश्टपत राजसभा का पदेन सभापत होता आता राजसभा का कोई सदस्यों से उपराश्टपत च गलत है अगला में जब बढ़ते हैं कि भारत के समिधार में राजसभा के नामित सदसिक की मंत्री परसित पर न्यूक्ति असपष्ट सब्दों में निसीद है ये भी वाग की गलत है क्योंकि हो सकता है जब ये सवाल पूछा गया था उनीस सो चौरानवे में तो वहां पर रा राजसभा के लिए उसी राज्य के नियम को हटा करके सभी राज्यों या पूरे देश में किसी भी पंजीकृत मद्दाता के रूप में हो सकता है दोजार टीन में किया गया है अर्थात उस समय ये वाग कि सही था अगले कोश्चिन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि अध्य सदस को बोलने के दे सकता है ये कहलाता है बैठ जाना इल्डिंग अ फ्लोर ये बैठ जाने को ले कहेगा क्योंकि ये को कहेगा बोलने के लिए दूसरे को बैठने के लिए कहेंगे तो ये बैठ जाना होता है इसमें कई प्रकार के जो है प्राधान है जिसे डिकोरम और अंतर प्रदन किसी सरकारी अधिकारी से किसी नीती या कारे के बिबरन की माग हे तू संसदिये परकरिया अंतर प्रदन कहलाती है अंतर प्रदन कहलाती है तो इस तरीके से ये कुछ सब्दावली है जो कि कार्रवाही के दोरां सदन में बोले जाते हैं संसदिये सब्द है जिनकी ब्याक्या समझ लेना आवसिक है पचित्याग है मर्यादा है अंतर परदन है और बैठ जाना है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि सून निकाल संसद्य बेवस्था को किस देश की देन है ये तो भारत की है बेवस्था है और उनिस सुमासर्ट में पत्रकार में नहीं आते हैं यहां पर आते हैं लोग महतुके होते हैं तो इस तरीके से प्रश्ण का उत्तर जो बिकल्प डी होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारतिय समिधान के किस अनुछेद के अंतरगत अंतर राष्टिय समझाओ तो को प्रभावी बनाने है तो संसद राज सूची के बिसे पर कानून बना सकता है यह अनुछे तीन सो दो सो तिरपन के अंतरगत बिकल्प संक्याओ डी का सही उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्कित में से कौन सा एक कथन सही है धन बिदेख राज सभा में अस्थापि उत्तर होगा अगले सवाल की तरफ जब संसद के दोनों सदनों की सन्यूट बैठक बिनिर्दिष्ट रेफर किया जाता है तो इस किससे द्वारा पारिक किया जाना होता है उपस्तितियों मत देने वाले सदस्यों के साधारन बहुमत से इसे ध्यान में रखना हो से कि विसे अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारत में संसद के दोनों सदनों की सन्यूट बैठक अनुच्छेद 108 में सुविकृत है सही है लोग सभात राजसभा की पर्थम बैठक भी 1961 में हुई थी ये भी सही है दहेज निसेत के संदर में संसद की दूसरी बैठक बैठक आयोक निर्मसन के संदर में 1978 में हुई थी और अगला पोटा यानि की प्रिविंशन आफ टेरिरिरिजम आयक्ट 2002 में आयोजित की ग लोग सभा में राजसभा में कानूनी बिधेक दोनों पठलों में से किसी भी पठल पर रखा जा सकता है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निमलिखित कत्रों में से कौन साथ से सही हैं लोग सभा में लंबित कोई बिधेक उसके सत्रा वसान पर लैप्स हो जात नहीं लोग सभा में ही अगर वो है और सत्र का मतलब समाप्त होने से उसके बिखटन का नहीं है अर्थात वो समाप्त नहीं होगा और राज्य सभा में लंबित कोई विदेग जिसे लोग सभा ने पारित नहीं किया है लोग सभा के बिखटन पर ब्यपकत नहीं होगा ये सही ह क्योंकि राजसभा में लंबित है जिसे लोगसभा ने पारित ही नहीं किया है तो उसका लोगसभा के बिक्टित होने से कोई फरक नहीं पड़ेगा और लोगसभा के बिक्टित को उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा विकल्प संख्याद B यानि कि वाकित दो इसमें सही होगा और पहला वाक की लोग सभा में लंबित कोई भी देख उसके सत्रा उसान पर बेफ़क्त हो जाता है यह वाक की यहां पर गलत है अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारत के संचित नीधि से धन निर्गत पर किसका नियंत्र है नियंत्र क्यों महालिका अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निर्गत में से कौन सा एक भारत की संचित नीधि से लिये जाने वाला अनिवार बेभार नहीं है और इन जो भारत सरकार को चुकाने है भारत की निर्वाचन आयोग के सदस्यों के बेतन बत यहां पर यह नहीं होगा निर्व अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अगला सवाल है कि निर्गत में से कौन सा एक भारत की संचित नीधि पर भारत नहीं है भारत की राष्टपती का बेतन बत यहां पर सही होगा उपर राष्टपत का बेतन बत यहां पर सही होगा उपर राष्टपत का बेतन क्यो तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने संसद के बारे में आप तक पूछेगे सवालों का पहला भाग हल किया चुकि यह एक बड़ा टॉपिक है और इसक्रीन रिकार्डिंग के अंतरगत यह सभी क्वेस्चन्स को अपने में सामिल करने में जो है सफल नहीं रहा ऐसी इस्तित पर फोकस कीजिए पुना मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार